हमारे साथ मौजूद हैं राज्यसभा सांसद और झारखंड प्रदेश अध्यक्ष भाजपा से deepak prakash जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद आपका भी, आपके चैनल के सभी लोगों का मेरा मेरी ओर से अभिनंदन।
सर, जिस तरीके से भी देख रहे हैं हम सदन में लगातार हंगामा हंगामे के कारण डेली सदन स्थगित हो जा रही है, तो इसका क्या ये निकल के आ रहा है?
देखिए, बड़ा दुर्भाग्य है, जिस भारत माता हमारी मातृभूमि है, उस मातृभूमि की सेवा करने का संकल्प देश की 130 करोड़ जनता लेती है। उसी में एक ऐसे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सम्मानित राहुल गांधी जी विदेशी भूमि में जाकर के भारत के लोकतंत्र के बारे में टिप्पणी करते हैं और अमेरिका और यूरोपियन कंट्री से हस्तक्षेप करने की बात करते हैं, यहाँ के संसद के बारे में हल्की टिप्पणी करते हैं और, और तो और न्यायपालिका पर भी उनके विचार को सुनकर बड़ा अफसोस लगता है। साथ ही साथ कहते हैं कि यहाँ पर विश्वविद्यालय में कोई जाकर को कोई सेमिनार कर नहीं सकता, कोई अपनी अभिव्यक्ति व्यक्त नहीं कर सकता है। राहुल गांधी जी तो यहीं पर टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ जेएनयू में अपनी बातों को साझा किया था कि नहीं किया था? अरे, भारत का लोकतंत्र हमारे संस्कार में है, हमारी संस्कृति में है, हमारे सनातन व्यवस्था में है और हमारी सभ्यता में है। लोकतंत्र के बारे में वो आज आरोप लगा रहे हैं जिन्होंने उन्नीस सौ पचहत्तर में इस देश को आपातकाल लगा करके देश को पूरी तरह से नज़रबंद करने का काम किया था, वो आज लोकतंत्र के हिमायती हैं। थोड़ा इतिहास पढ़ने का काम करें राहुल जी। साथ साथ धारा 356 का उपयोग कांग्रेस की सरकार, केंद्र की सरकार जब कांग्रेस की थी तो 90 बार से ज़्यादा राज्यों के जो चुनी हुई सरकार को गिराने का काम किया था और आज वो सदन और संसद की बात कर रहे हैं।
सर, लगातार विपक्ष अभि-, अभिव्यक्ति की आज़ादी पर भी सवाल उठाती है। राहुल गांधी ये भी आरोप लगाते हैं कि हमें बोलने का मौका नहीं दिया जाता है सदन में, और तमाम आरोप लगाते हैं। तो किस तरीके से आप देखते हैं कि आरोप में कितना दम है?
देखिए, मैं बार-बार कहता हूं कि वो देश की 130 करोड़ जनता से उनको माफ़ी मांगना ही चाहिए। सदन में आए, माफ़ी मांगे देश के सामने। देश
सर, भाजपा तो त-, आ, पूरे तरह से माफ़ी मंगवाने पर तुली हुई है, पर उधर ही से पवन खेड़ा और कांग्रेसी नेता आ जाते हैं और बोलते हैं कि राहुल गांधी बिल्कुल भी नहीं झुकने वाले हैं और आगे क्या प्रक्रिया होगी, ये भाजपा अगर माफ़ी नहीं मांगते तो भाजपा की अगला, अगला स्टेप क्या होगा भाजपा का?
देखिए, कांग्रेस लगातार, कांग्रेस के इतिहास को आप पढ़िएगा तो कांग्रेस की संस्कृति और संस्कार में परिवारवाद की तानाशाही है।
राजा और राजकुमार की तरह व्यवहार करने वाली कांग्रेस की पार्टी है, इसलिए राजा कैन डू नो रॉन्ग, राजा गलत नहीं बोल सकता है, ये मान्यता कांग्रेस के अंदर है और राजा उनका राहुल गांधी है। इसलिए कांग्रेस के जो चापलूसी करने वाले लोग हैं उनको देश की जनता जानती है और इसलिए उनके चेहरे पे जो नकाब है उस नकाब को उतार करके बार बार फेंक रही है, हर चुनाव में फेंक रही है। फिर भी ये लोग अब क्या कहा जाए, ये कहा जा सकता है कि इनको देश की भावनाओं का ख्याल नहीं, भावनाओं के खिलाफ लगातार काम करने वाला एकमात्र राजनीतिक दल है तो वो है कांग्रेस।
सर, जिस तरीके से 2024 का 24 को देखें, 2024 लोकसभा चुनाव को, तो विपक्ष बिछड़ी हुई नज़र आ रही है, पर क्या लगता है 2024 तक वो एकजुट हो पाएंगे? क्योंकि ममता बनर्जी अलग गुट बनाने को तैयार हैं, नीतीश कुमार कभी खड़े हो जाते हैं, कभी केसीआर में महत्वाकांक्षा बढ़ जाता है कि हम पीएम बनेंगे, तो कैसे देख रहे हैं आप इसको, बीजेपी इंटैक्ट होगी?
देखिए, विपक्षी एकजुट हों ना अलग अलग लड़ें, कोई फर्क भाजपा को नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि हम सबको जानते हैं कि प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में देश आगे बढ़ रहा है, विकसित भारत की ओर बढ़ रहा है, एक नया भारत, समृद्धशाली भारत, समावेशी विकास के साथ आगे बढ़ने वाला भारत, और जिस भारत में गांव, गरीब, किसान, मजदूर, नौजवान और महिलाओं, आदिवासी और हरिजनों के आदि दलितों की चिंता की जाती है, वो भारत आगे बढ़ रहा है और नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में बढ़ रहा है। इसलिए नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में फिर अगली सरकार भाजपा की सरकार और फिर से देश एक समृद्धशाली भारत बनने का जो संकल्प हमारे पूर्वजों ने लिया था उसको आगे बढ़ाने का काम नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में होगा।
सर का सर का साफ तौर पर कहना है कि नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश आगे बढ़ रहा है और 2024 में इससे भी बड़े आ, बड़े आ, सीट के आंकड़ों से बीजेपी सत्ता में आएगी। अभी हमारे साथ सिर्फ इतना ही। कैमरा पर्सन दीपक के साथ Om, News Watch India, Delhi.